लोगों को चाय पीने की बहुत ज़्यादा आदत होती है, तला हुआ बेसन की चीज़ या फिर पैकिंग वाली जो चीज़ होती है, बाहर का जो सामान होता है वो खाने की ज़्यादा आदत होती है, जिस कारण से उनको पेट में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने लगती है, acidity ki problem होने लगती है। इसी तरह की प्रॉब्लम को देखते हुए आज हम Digene syrup के बारे में बात करेंगे। Digene syrup क्या है, इसके कंटेंट, यूजेज, डोज एवं इसके side-effect के बारे में बात करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर प्रकाश शाक्य और आप देख रहे हैं Dr. smart health care. Digene एक ऐसा एंटासिड एंटी gas जेल है जो पेट में जाते ही वो इंस्टा रिलीफ देती है। ये किसी भी तरह की आपको acidity ki problem को बहुत ही जल्दी ख़त्म करती है। ये मेरे हाथ में Digene syrup है, ये Digene syrup का ब्रांड दिया गया है। ये बताया गया है quick relief from acidity and gas. यहाँ पर बताया गया है एंटासिड एंटी gas जेल है ये, और यहाँ पर ये बताया गया है ये मिंट फ्लेवर में, मतलब इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा है, आपको टेस्ट इसका ख़राब नहीं लगेगा। यहाँ पर बताया गया है number one doctor prescribe antacid, मतलब डॉक्टर की नंबर वन पसंद है ये Digene syrup. चलिए इसकी कंपनी के बारे में बात करें तो ये एबॉट इंडिया लिमिटेड द्वारा बनाया गया है। चलिए इसकी चलिए इसके कंटेंट के बारे में और बात कर लें तो इसके कंटेंट के बारे में बात करें तो इसमें मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होता है 185 एम जी, सिमेथिकोन होता है इसमें 50 M G, sodium carboxy methyl cellulose होता है इसमें 100 एम जी और डाइड एमोनियम हाइड्रोक्साइड जेल होता है इसमें 830 एम जी। तो इस तरह से इसमें कंटेंट है। और चलिए इसकी पैकिंग के बारे में बात करें तो इसकी पैकिंग काफ़ी अच्छी है, ये प्लास्टिक पैकिंग में इसमें फूटने का डर नहीं रहता है। चलिए इसकी मैन्युफैक्चरिंग एक्सपायरी एम आर पी के बारे में और बात कर लेते हैं। इसकी मैन्युफैक्चर के बारे में बात करें तो ये फरवरी 2018 में बनी हुई जो मेरे पास में है, और इसकी एक्सपायरी जनवरी 2020 की है। और इसकी एमआरपी की बात करें तो ये निन्यानवे रुपये की एक सिरप है। ये थोड़ी सी महंगी ज़रूर है अदर जो कंपनी के जो ब्रांड आते हैं, लेकिन इसका रिजल्ट मतलब एक्सीलेंट, मतलब बहुत ही गजब रिजल्ट है इसका, बहुत ही मतलब जल्दी काम करती है। तो इस तरह से इस सिरप का आपको gas से संबंधित किसी भी तरह की प्रॉब्लम हो रही हो, acidity से संबंधित किसी भी तरह की प्रॉब्लम हो रही हो, आपके pet Mein Jalan की प्रॉब्लम हो रही हो, तो आप इस सिरप का Digene gel का आप यूज़ कर सकते हैं। चलिए सबसे पहले इसकी यूजेस के बारे में और बात कर लेते हैं। आपको किसी भी तरह की acidity ki problem हो रही है उसमें आप इसका यूज कर सकते हैं। आपको बहुत ज़्यादा gas बन रही हो उसमें आप इसका यूज़ कर सकते हैं। आपको डकारों की प्रॉब्लम होती हो उसमें आप इसका यूज़ कर सकते हैं। आपको Khatti Dakar reflex जो की प्रॉब्लम होती है उसमें आप इसका यूज़ कर सकते हो। आपको किसी तरह की बदहजमी हो गई हो उसमें आप इसका यूज़ कर सकते हो। आपको खाना हजम नहीं होता हो और बार बार उसकी टेस्ट आता रहता हो अंदर से खट्टी डकारों का, उसमें आप इसका यूज़ कर सकते हो। आपका पेट साफ नहीं होता हो उसमें आप इसका यूज़ कर सकते हो। आपको किसी भी तरह की gas ki problem होती हो उसमें आप इसका यूज़ कर सकते हो। तो आप इस तरह से Digene syrup का यूज़ करके आपकी acidity ki problem को, gas ki problem को आप दूर कर सकते हैं। चलिए इसके यूजेस के बारे में बात करें तो आपको दस दस एम एल दिन में तीन बार खाली पेट लेना है। तो आप इस तरह से यूज करके आपको gas ki problem को दूर कर सकते हैं। चलिए इसकी side-effect के बारे में बात करें तो आपको नोजिया वोमिटिंग की शिकायत हो सकती है, आपको सर में दर्द की प्रॉब्लम हो सकती है, इस तरह के नॉर्मल side-effect देखे जा सकते हैं। वैसे तो इस सिरप के कोई ज़्यादा side-effect है नहीं, लेकिन फिर भी यदि आपको किसी तरह की प्रॉब्लम होती है या side-effect ki problem होती है तो इस सिरप का लेना बंद कर दें। लेकिन ध्यान रहे, यूज करने से पहले आप अपने डॉक्टर से संपर्क जरूर कर लें। वैसे भी बिना डॉक्टर की एडवाइस से तो किसी भी तरह की मेडिसिन का यूज नहीं करना चाहिए। आपका दिन मंगलमय हो, आप सदा खुश रहें, सदा स्वस्थ रहें। यदि आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे पेज को लाइक कर लीजिए और यदि आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि health se sambandhit video सबसे पहले आपको मिल सके। और आप इंस्टाग्राम पर भी जाके फॉलो कर सकते हैं। Thank you very much.